कुछ दिनों पहले ही पंजाबी सिंगर रैपर Sidhu Moosewala की हत्या हुई थी और इस खबर ने देश भर में उनके फैंस को हिलाकर रख दिया। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं FilmiBeat. वेल, बात करें अगर Sidhu Moosewala की, तो जहां एक तरफ फैंस मूसेवाला के दुनिया से जाने पर शोक जता रहे हैं, तो वहीं कुछ यूजर्स Urfi Javed को खरी खोटी सुना रहे हैं। वेल, अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर Urfi Javed का मूसेवाला हत्याकांड से क्या लेना देना है, तो चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर Urfi Javed Sidhu Moosewala के हत्याकांड पर इंटरनेट पर क्यों ट्रोल हो रही हैं। वेल, आपको बता दें कुछ यूजर्स इंटरनेट पर उनकी इंस्टा पोस्ट पर कमेंट्स कर रहे हैं Sidhu Moosewala हत्याकांड को लेकर और उनसे कह रहे हैं कि मूसेवाला की जगह वो क्यों नहीं मर जाती। आपको बता दें कि बिग बॉस ओटीटी में नजर आई Urfi Javed अक्सर अपने लुक्स को लेकर चर्चा में रहती हैं। उर्फी हर दिन एक नए अवतार में नजर आती हैं, जिन्हें उनके फैंस खूब पसंद भी करते हैं, तो वहीं कुछ लोग उन्हें उनके पहनावे के लिए ट्रोल भी करते हैं। लेकिन हर दिन उन्हें ट्रोल्स का सामना भी करना पड़ता है। मजाक उड़ाने और चुटकी लेने तक तो ठीक है, लेकिन कभी-कभी लोग अपनी हद से आगे निकल जाते हैं। ऐसा ही कुछ अब एक बार फिर Urfi Javed के साथ हुआ है। दरअसल कुछ दिनों पहले पंजाबी सिंगर Sidhu Moosewala की हत्या हुई थी और देश में इस बात से शोक की लहर है। तो जहां एक तरफ फैंस मूसेवाले के इस तरह से दुनिया से चले जाने पर काफी दुखी हैं, तो वहीं कुछ लोग इंटरनेट पर Urfi Javed को ट्रोल कर रहे हैं। Urfi Javed के एक पोस्ट पर कई यूजर्स ने कमेंट कर इस बात को कहा है। एक के बाद एक यूजर ने उर्फी के मरने की कामना करते हुए भद्दे से भद्दे कमेंट किए। अब इस पर उर्फी का भी रिएक्शन सामने आ गया है। यूजर्स की भद्दी बातों पर Urfi Javed बेहद भड़की हुई हैं। उन्होंने कमेंट्स के कुछ स्क्रीनशॉट्स अपनी इंस्टा स्टोरी पर शेयर किए। उर्फी स्क्रीनशॉट शेयर कर लिखती हैं, मैं किसी की भी मौत से नहीं जुड़ी हुई हूँ, लेकिन जिस तरह लोग मुझे मरा देखना चाहते हैं उसे देखकर डर लगता है। उन्होंने आगे लिखा, मैं कुछ कमेंट्स शेयर कर रही हूँ जो मुझे पिछले कुछ दिनों में मिले हैं। लोग इच्छा जता रहे हैं कि काश मैं मर गई होती, किसी ने मुझे गोली मार दी होती। मैं एक निर्दयी दुनिया में रहती हूँ, लेकिन मैं एक बात आप सभी को बताना चाहती हूँ कि आप लोगों को मेरे मरने की दुआ और ज़्यादा दिल लगाकर करनी होगी, क्योंकि मैं कहीं नहीं जाने वाली, मैं यहीं रहूंगी। आपको बता दें कि Urfi Javed ट्रोलर्स को मुंह तोड़ जवाब देने में हमेशा आगे रहती हैं। उन्होंने अपने इस पोस्ट के साथ एक बार फिर बता दिया कि वो किसी से डरने वाली नहीं है, ना ही वो कहीं जाने वाली हैं। उर्फी से प्यार करो या नफरत, उन्हें इग्नोर करना किसी के लिए भी मुमकिन नहीं है। तो इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि उर्फी अक्सर अपने लुक्स को लेकर भी इंटरनेट पर ट्रोल होती रहती हैं और बेहद चर्चा में बनी रहती हैं। हेडलाइंस आती हैं कि उर्फी अपने कपड़ों को खुद ही काट कर उससे नए कपड़े बना लेती हैं और इस बात को उर्फी ने अपने एक इंटरव्यू में एक्सेप्ट भी किया था। वेल, उर्फी काफी ज्यादा मुंहफट हैं और ऐसे में ट्रोलर्स को अच्छे से जवाब देना भी जानती हैं और इसी के चलते एक बार फिर से उनके मरने की कामना करने वाले लोगों को उर्फी ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप भी हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि उर्फी के इस जवाब से आप कितना इंप्रेस हुए हैं या फिर इस बात पर आपकी क्या राय है। इसी के साथ FilmiBeat को सब्सक्राइब करना ना भूलें।